अपनी कार से हाईवे पे ट्रेवल कर दुपेहर का टाइन तो और वो अपने मज़े में अपने धुन में गाड़ी चला रहा था आगे एक पुल था जिसके नीचे नदी थी जब वो आदमी पुल क्रॉस कर रहा था तो अचानक उसको लगा कि गाड़ी चलाने में कुछ दिक्कत हो रही है, कुछ प्रॉबलम आ रही है उसको अंदाजा हो गया था कि गाड़ी का कोई न कोई टायर तो पंक्चर हुआ है उसने उसी वक्त गाड़ी साइड पे लगाई उतर के देखा कि लेफ्ट साइड का पीछे वाला टायर पंक्चर हो गया अब वो बंदा थोड़ा परेशान कि इतनी तेज धूप में मुझे टायर बदलना पड़े रहा खैत जो भी कर लो टायर तो चेंज करना ही पड़ेगा उसने गाड़ी में से जैक निकाला जैक को फिट किया उसके बाद टायर के बोल्ट्स कोले और उनको एक साइड में रख दिया अब वो टायर को निकालने लगा उसने जोर लगाया चटके से पीछे कीचा इसी दुरान उसका पाउन बोल्ट्स पे लगा और चारो बोल्ट नदी में गिर गए अब वो बंदा भ्यंकर वारा परिशान, टेंशन में, स्ट्रेस में, अब क्या होगा? अब मैं टायर नहीं चेंज कर पाऊंगा, मैं कैसे आगे बढ़ूँगा, मुझे जहां पहुंचना है, कैसे पहुंचना कितना लेट हो गया हूँ, इतनी गर्मी में, कोई दूर-दू पूरतत नहीं है, मैं किसी से मदद भी नहीं मांग सकता, शे टियार ये कहां फस गया, क्या हो गया? अब वो निराश होकर खड़ा, उसकी सोच काम नहीं कर रही, क्योंकि जब भी वो सोचने बैठता है, उसको एक ही बात, बार-बार याद आती है, कि सारे बोल्ट नीचे गिर चुके है, और वो आगे नहीं जा सकता, अब ये बन्दा परिशानी में साइड में खड़ा है, काफी दिर निकल चुकी है, अब सामने से उसको नजर आता है, एक किसान आ रहा है, ये सोच रहाता है, इससे मदद मांगू, ना मांगू, ये क्या मदद कर पाएगा मेरी अब ये सोच ही रहाता है, किसान खुदी आकर पूछ लेता है, साब कोई परिशानी है तो बताइए, क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूँ, वो आदमी जो कि पहले से परिशान है, गुस्से में बोलता है, मेरा टायर पंक्चर हो गया, स्टेपनी लगाने लगा, गाड़ी का समान मिल जाएगा, और वहाँ जाने के लिए आप एक काम कर सकते हो, आप अपनी गाड़ी के बाकी के तीनों टायर का एक एक बोल्ट निकाल कर इस टायर में लगा लो, और फिर धीरे धीरे गाड़ी चला कर वहाँ तक चले जाओ, आपका काम हो जाएगा, वो तुझे इतनी जल्दी solution कैसे मिल गया, पहले भी ये problem होई थी के कभी तेरे साथ, किसान मुस्कुराया और कहता ऐसा कुछ नहीं है, एक ही फरक है, एक ही फरक है कि आप उस परिस्तिती में अपनी परिशानी के बारे में सोच रहते, मैं उसी परिस्तिती में हल के बारे में स आप solution की तरफ focus करोगे, आपका दिमाग हल डूढने में जाएगा ना कि परिशानी डूढने में, जब महराना परताब की सेना में अकबर की सेना के मुकाबले हाती कम थे, तो उन्होंने अपने घोडों के आगे नकली सून लगा दी, कि हाती उनको अपना समझ के मारे ना, उन्होंने problem पर focus नहीं किया कि हाती कम है, उन्होंने solution पर focus किया, घोडों को हाती बना दिया, धीरुबाई अबानी ने अपने financial status को, अपनी माली हालत को problem नहीं माना, उन्होंने पकोडे बेचे, येमिन में जाके job करी, कुछ भी किया आगे बढ़ते रहे, क्योंकि वो solution oriented थ महात्मा गांदी, भगत सिंग, चंदर शेकर अजाद, सुभाष चंदर बोस और ऐसे कई नाम, इन लोगोंने problem पर focus नहीं किया, हम तो गुलाम है, हम तो slave है, गुलाम ही में रहना पड़ेगा, इन्होंने solution पर focus किया, कि कैसे देश को अजाद कर सकते हैं, एक और नाम जो मै बिजनस में आएंगी, पढ़ाई में आएंगी, रिलेशन में आएंगी, लेकिन जो लोग problem oriented होते हैं, उनको परिशानी के इलावा कुछ नहीं रिखता, परिशानी की वज़े से दिमाग चलता नहीं, हिम्मत और टूप जाती है, लेकिन जो लोग solution oriented होते हैं, वो सीखते है आगे बढ़ते हैं, solution पर focus करते हैं, हल पर focus करते हैं, और हिम्मत और जुड़ जाती है, वो संजु मूवी में गाना था ना, इन गर्दिशों के बादल पर चड़के, वक्त का गिरिबान पकड़के, पूछना है जीत का पता, कर हर मैदान फते, अगर आपको भी हर मैदान क करना है, प्राबलम की वज़े से रुखना है, stay blessed, stay inspired and I love you all.